So hey welcome back dear subscriber it's ka production and आज के वीडियो में दिखाने वाला हूँ vn editor में हम न्यू hsl tool को कैसे यूज़ कर सकते हैं एंड अगर अभी तक vn editor में आपका न्यू hsl tool आया नहीं है then उसे हम कैसे ला सकते हैं। सो देखो hsl tool का रिक्वायरमेंट प्रोफेशनल कलर ग्रेडिंग करने के लिए होता है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड देख लेते हैं कि हम कैसे vn editor में hsl tool को ऐड कर सकते हैं, साथ ही में यूज़ कर सकते हैं। सो let's begin. सो सबसे पहले vn editor को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख पाओगे कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस आ गए, जैसे कि डिफ़ॉल्ट इंपोर्ट ये सब चीज़ें, और साथ ही में जो प्रोजेक्ट क्रिएट करने वाला था उसे नीचे कर दिए गए। तो मीन्स ये थोड़ा सा अपडेट किया है अपने आप को vn editor में एंड इसी अपडेट में इसने hsl tool को ऐड किया। बट देखो hsl tool directly add नहीं होगा, अगर आपको प्ले स्टोर में जाके डायरेक्ट इसे अपडेट कर दोगे तो नहीं होगा। अब कैसे करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, बट सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि hsl tool को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। Then उसके बाद मैं बता दूंगा कि आप कैसे इसे ऐड कर सकते हो अपने vn editor में। ओके, तो यूज़ करने के लिए सबसे पहले हम एक प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे, प्लस वाले बटन पे टैप कर देना है, न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर टैप करना है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको अपने वीडियो को सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो हम अपने वीडियो को सेलेक्ट कर दें, then arrow वाले बटन पे क्लिक कर दे एंड यहाँ पे हमारे वीडियो आ गया, ठीक है। अब वीडियो आ चुका है, अब इसमें हम अब मीन्स hsl tool को यूज़ कर सकते हैं। तो फिल्टर पे क्लिक करना होगा, फिल्टर पे क्लिक करो, यहाँ पे आपको मीन्स काफ़ी सारे फिल्टर देखने को मिलते हैं जो कि नॉर्मल सी चीज़ है, मीन्स पहले से है, ठीक है। अब hsl tool जो है वो हमारा एडजस्टमेंट में है, तो आपको एडजस्ट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। एडजस्ट पे क्लिक करो एंड यहाँ पे आप थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आपको एक hsl का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें कि आप आराम से hsl tool को यूज़ कर पाओगे, ठीक है। देखो hsl tool में एक्चुअली होता क्या है कि हम एक एक कलर को मीन्स एडिट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारा जो बैकग्राउंड का कलर है वो ग्रीन है, ठीक है। तो ग्रीन को हम सेलेक्ट करेंगे ना। अगर आप चाहो तो ग्रीन का जो सेचुरेशन उसे आप इंक्रीज कर सकते हो, या फिर ग्रीन को आप येलोविश कन्वर्ट कर सकते हो, बट ये रियली में ग्रीन नहीं है, ये थोड़ा मीन्स येलो टाइप का है। सो हम येलो कलर को चूज करते हैं, तब जाके मीन्स यहाँ पे एडिट होगा। तो देखो यहाँ पे इसे हम और इस टाइप का एडिट कर सकते हैं, ठीक है। Then अगर इसका सेचुरेशन इंक्रीज करना है then यहाँ से आप कर सकते हो। अगर इसको मीन्स डार्कन करना है then कम कर देना, डार्कन हो जाएगा। इंक्रीज करना है तो यहाँ से मीन्स इस वाले टूल को आप यूज़ कर सकते हो एक एक कलर के लिए, ठीक है। एंड देखो यहाँ पे जो आपको HUE मिलता है उससे ये होगा कि आपका जो कलर होगा वो थोड़ा चेंज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपने देखा था कि मीन्स ये रेड टाइप का था, सॉरी येलो टाइप का था एंड अभी ग्रीन हो गया ना। अगर चाहे तो हम इसे और भी कलर में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हो जितना ज़्यादा आप ई को चेंज करोगे उतना ज़्यादा कलर्स में ये चेंज होते जाएगा। सेकंड टूल आपको यहाँ मिलता है सेचुरेशन। सेचुरेशन से जस्ट आप इसका सेचुरेशन मीन्स कलर को आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। लाइटनिंग, लाइटनिंग से आप इसे मीन्स ब्राइटनेस या फिर डीम ये ऐसा कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से करके हमने यहाँ पे एक कलर यूज़ किया ना। उसके बाद अगर आप चाहो तो यहाँ पे मीन्स और भी जो इसके कलर्स दिए हुए हैं उन्हें भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एंड हाँ, अगर आपको मीन्स अपना स्किन को ग्लो करना है या फिर ये बोलो उसमें ब्राइटनेस लाना है या फिर गोरा करना है तो आप क्या करना, इस वाले टूल या फिर ये वाला, ये दोनों में से किसी एक पे आना एंड यहाँ पे जस्ट लाइटन को इंक्रीज करना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है वो मीन्स स्किन देख सकते हो, यहाँ पे गोरा हो जा रहा है या फिर ये बोल लो ब्राइटनिंग हो जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे मीन्स अपने स्किन को गोरा कर सकते हो, अदरवाइज़ आप अपने बैकग्राउंड को यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हो बैकग्राउंड का कलर हमने चेंज कर लिया, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप HSL tool को यूज़ कर सकते हो। अब बात रहा कि हम इसे ऐड कैसे कर सकते हैं अपने vn editor में। जब यूज हो जाए then आप एक्सपोर्ट कर लेना, ठीक है, वो सब नॉर्मल सी चीज़ें हैं। तो देखो HSL tool को अपने vn editor में ऐड करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जस्ट सर्च करना है vn editor या फिर वीएन कुछ भी सर्च कर देना, मीन्स vn editor आना चाहिए, ठीक है। Then उसके बाद इसके ऊपर टैप करना एंड आपका जो पुराना वाला vn editor होगा, ठीक है, उसे आप यहाँ से कर देना अनइंस्टॉल, ठीक है। थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को एक मिल रहा होगा ज्वाइन द बीटा, ठीक है। ये एक मीन्स वर्जन होता है जिसमें कि अगर आप इसे ज्वाइन कर लोगे तो जो न्यू टूल्स होते हैं उसे आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस ज्वाइन वाले बटन पे क्लिक करना है एंड इसे कर लेना है ज्वाइन, ठीक है। तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे then आप इसमें ज्वाइन हो जाओगे, ठीक है। मीन्स आप इसका जो HSL tool है आप उसे आप यूज कर सकते हो। जब आप ज्वाइन हो जाओ then उसके बाद इसे कर लेना है आपको इंस्टॉल, ठीक है। इंस्टॉल कर लेना है, then उसके बाद भी यहाँ पर आपको एक प्रोसेस करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर इंस्टॉल होने देता हूँ, then उसके बाद बताता हूँ कि क्या और करना है हमें। तो फाइनली हमारे इंस्टॉल हो चुका है। Now open के ऊपर हम क्लिक करते हैं एंड अपने vn editor को ओपन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली आपको करना क्या है पता है, सबसे पहले तो ये एड वैड जो आ रहा है उसके हम स्किप कर लेते हैं, ठीक है। Then हमारे vn editor open हो गया, अलाउ कर देना। नाउ यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आना है अपना मीन्स प्रोफाइल पे, ठीक है। प्रोफाइल पे आना है एंड यहाँ पे आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा, ठीक है। अब अकाउंट क्रिएट करने के लिए साइन अप पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको यूज़र नेम पूछेगा तो आप यूज़र नेम जो भी आपको मन करता है वो आप डाल सकते हो। ईमेल डालना है, ठीक है। अब ईमेल में आपको एक ध्यान रखना है, आपका जो भी मीन्स ईमेल प्ले स्टोर में लॉगिन होगा, ठीक है, यहाँ पे जो भी आपका मीन्स लॉगिन होगा वो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। मीन्स इसके ऊपर क्लिक करो तो आपको ईमेल पता चल जाएगा कौन सा है, ठीक है। तो आप मीन्स उसके ऊपर क्लिक करना एंड वहाँ से ईमेल देख लेना, मैं अपना ईमेल नहीं दिखा सकता, ठीक है। Then उसके बाद यहाँ पे उसी ईमेल को सेम टाइप करना, then यहाँ पे कुछ पासवर्ड टाइप करना एंड टर्म एंड कंडीशन को ओके करना और साइन अप कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे आपका अकाउंट बन जाएगा। मेरा पहले से अकाउंट बना हुआ है तो मैं डायरेक्टली साइन इन पे आता हूँ एंड जो भी मेरा अकाउंट है उस पर मैं मीन्स यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को लेके साइन इन हो जाता हूँ, ठीक है। साइन इन जैसे आप हो जाओगे then उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है, इसके ऊपर और प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है, then got it पे क्लिक करना, न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना और उसके बाद यहाँ पे मीन्स आप कोई सा भी वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हो। Then उसके बाद उसमें आपको मैं दिखा देता हूँ कि HSL tool आया या फिर नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसी वीडियो को फिर से सेलेक्ट करते हैं एंड then उसके बाद डन के ऊपर क्लिक करता हूँ मैं एंड फिल्टर पे आते हैं, then adjustment पे आना है और यहाँ पे आप देख पाओगे कि इसमें आपको HSL tool देखने को मिल जा रहा है, ठीक है। तो मीन्स इस तरीके से आप HSL tool use कर सकते हो एंड इंस्टॉल कर सकते हो अपने vn editor में, ठीक है। तो देखो यार आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।